हेलो जी सर यार यह रिक्षा स्लो क्यों हो गया है मुझे लगता है उसा शाक हो गया है जल्दी निकल जी जी सर मैं समान लेके निकला हूँ बस रास्ते में हूँ यारा तीसरा डबा नहीं उतार पाए वो बहुत भारी डबा था पतनी क्या था उसके अंदर जरूर कोई ना कोई कीमती समान था चल कोई ना दो डबे तो हाथ लग गया है एक तेरा एक मेरा भाग भाग के बहुत हैं मैं पानी लेके आता हूं तू यहीं रूप जल्दी आना कि देखों तो सही आखिर इन डबू में है क्या क्या कह रहे है सर एक डबे में कीमती लैप्टोप रखा हुआ है यह क्या है अरे सर पहले पताना चाहिए था इतनी कीमती चीज किसी वजनी डबे के नीचे आगे तूड़ जाती अच्छा मैं चेक करता हूं यह तो मेंगी कंपनी का लैपटाप है है इसमें से दो डबे कहां का यह लगता है लगता है लैपटोप वाला डबा कहीं पर गिर गिर गिया है तो तनी इस डबे से क्या रिकलता है है निम को बोतल तो नहीं में ले शापर में ल इतना कीमती लैपटाप निकलाया अबे बात सुझ ये मेरे डबे से निकलाया, तेरे डबे से नहीं यार ये तु क्या बोल रहा है, तेरे मेरे वाली बात कहां से आ गई हम दोनों ने मिल के चोरी की है, जो भी है, मिल बांट के खाएंगे सभी कえते हैं स्याने पैसे गहरे और पुराने दोस्तों की नियत में भी फटूर डाल देता है तुझ जो कहना कहते हैं मैं निकल रहो यहां से कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा इस भाइमान के साथ अच्छा बात सुन वो जो तीसरा डबा मैं उतारने की कोशिश कर रहा था वो बहुत भारी था मुझे लगता है इस लैपटाप से भी किमती चीज़ होगी उस डबे में अगर तू मेरा साथ देता है तो उसे मिल के चुरा लेते हैं और जो भी निकलेगा आदा आदा बांट लेंगे चल ठीक है पिर आज डबल दिहारी करते हैं अच्छा ये बात सुन ले उसमें से आदा इससा मेरा होगा इसको मैं यहीं चुपा देता हूँ मेरी निमको खाना आज जल्दी तल रक्षा यहीं होगा अभी शुकर है रक्षा रुका हुआ है यार डब्बा भौत बारी है यहां से नहीं उठाया जाएगा तू रक्षे के अंदर गुस वहाँ से वहाँ से उठा के दे मैं यहां से पकड़ता हूँ चुप कैसे गुजञा गुजञा मेरे साथ दो नमरी कर रहा था साला अब लेप्टाप भी मेरा हुआ और निम्को भी लेप्टाप प्याह मेरे घज हुआ रहा था बारे बहा हुआ national